Hello everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class7th Science की बुक का chapter 7, Weather, Climate and Adaptation of Animals to Climate. Weather क्या होता है, Climate क्या होता है और एनिमल्स, जानवर किस तरीके से इस Climate में रहना सीख लेते हैं। Adaptation का मतलब होता है रहना सीख लेना। तो आपने, आपको याद होगा काफ़ी सारी चीज़ें when you were asked to pick, when you were heading for a hill station, मतलब क-, अगर कहीं आप लोग, अ, हिल स्टेशन या फिर ठंडे जगह पर घूमने जाते होंगे तो आपने काफ़ी सारी चीज़ें देखी होंगी। अ, स्काई जो है, जो आसमान है, उसमें काफ़ी मतलब बादल से होते हैं। आपके पेरेंट्स कहते होंगे कि मैं अम्ब्रेला लेके जाना चाहिए। आपने अपने एल्डर्स से सुना होगा, अपनी फैमिली मेंबर्स से कि वेदर जो होता है ना, discuss the weather before planning a family function, कि भाई मौसम का हालचाल कैसे रहेंगे, कि अगर कोई फंक्शन रखना है तो मौसम कैसा रहेगा वो भी हमें देख लेना चाहिए। आपने एक्सपर्ट को डिस्कस करते हुए सुना होगा कि वेदर मौसम कैसा है किसी गेम से पहले, बट ये मौसम चीज़ क्या है, ये होता क्या है। The weather may have a profound effect on the game. Weather का काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है गेम पर, हमारी डेली एक्टिविटीज़ पर। हम लोग न्यूज़ रिपोर्ट्स में देखते हैं वेदर के बारे में, न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं, रेडियो में पढ़ते हैं, बट वेदर होता क्या है। तो देखिए, We find that daily weather reports carries information about the temperature, humidity, rainfall. तो temperature, गर्मी कितनी है, humidity, humidity होती है हवा में नमी कितनी है, rainfall बारिश है पिछले 24 घंटों में, ठीक है। It also predicts the weather for the day. तो, अ, वेदर क्या होता है कि पूरे दिन में 24 आवर्स में हमारा मौसम कैसा है, कि, किस घंटे में कितना टेम्परेचर है, हवा में नमी कितनी है, हवा की स्पीड कितनी है और, अ, बारिश हो रही है नहीं हो रही है, ठीक है। Humidity as you know is the moisture, measure of moisture in the air. हवा में कितनी नमी है वो ह्यूमिडिटी होती है। तो, अ, वेदर, अ, वेदर रिपोर्ट्स हम लोगों को बताती हैं और इसको प्रिपेयर कौन करता है, meteorological department of government of India, ठीक है। इंडियन गवर्नमेंट का मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, वो टेम्परेचर का, विंड का, इन सब चीज़ों का डाटा कलेक्ट करता है और वेदर को, हमारे मौसम को प्रिडिक्ट करता है। तो आप लोगों को टेम्परेचर वगैरह मेजर करके लिखना है। तो रेनफॉल जो है ना, रेनफॉल आप लोग किससे मेजर करते हैं, रेनफॉल को कितनी बारिश पड़ी है कितनी नहीं पड़ी है। ये रेन गॉज, रेन गॉज एक ना वो होता है, इंस्ट्रूमेंट होता है, इससे पता लगता है कि कितनी बारिश पड़ी है। Amount of rain is measured by instrument called rain gauge. It is basically a measuring cylinder with a funnel on top to collect rain water. एक मेजरिंग सिलेंडर टाइप का होता है, ठीक है। इसके टॉप पे ना एक फनल जैसा लगा होता है, टॉप पे इसके फनल जैसा लगा होता है और ये मेजर करता है कि वाटर कितना, अ, गिरा है, ठीक है। ये हम लोग को 7 दिन तक करना है। ह्यूमिडिटी कितनी है, ये वाला जो है ना एक्टिविटी है ये, कि मतलब 7 दिन तक आप लोग दिन का सबसे ज़्यादा टेम्परेचर कितना है, सबसे कम कितना है, ह्यूमिडिटी कितनी है, ठीक है, मिनिमम ह्यूमिडिटी, मैक्सिमम ह्यूमिडिटी और रेनफॉल। तो ये वाली जो चीज़ है, अ, ये एक आपको एक्टिविटी टाइप की करने के लिए बोला गया है।
तो हमने अगर पूरे हफ्ते हम देखें, हम टेम्परेचर देखें कि मिनिमम कितना है, मैक्सिमम कितना है, तो काफ़ी ज़्यादा वेरी करता रहता है। तो day to day condition of the temperature at a place with respect to temperature हो गया, ह्यूमिडिटी हो गई, रेनफॉल हो गई, विंड स्पीड हो गई, इस सबको हम लोग कहते हैं कि ये किसी भी जगह का वेदर है। The day to day condition of atmosphere at a place with respect to the temperature, humidity, rainfall, wind speed etcetera is called weather of that place. तो वेदर क्या होता है किसी भी प्लेस का, जो डे टू डे डेली रोज़मर्रा की जो एटमॉस्फेयर की, हमारे वातावरण की रोज़मर्रा की जो कंडीशन होती है, टेम्परेचर हो गया, ह्यूमिडिटी हो गई, रेनफॉल हो गई, विंड स्पीड, जो डेली हमारी की हमारी जो डेली चल रही है उस चीज़ को हम लोग वेदर कहते हैं। तो ये टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, ये सारे के सारे ना एलिमेंट्स होते हैं वेदर के। मतलब आपसे अगर पूछा जाए क्वेश्चन कि what are the elements of weather, तो temperature, humidity, rainfall, wind speed, ठीक है। और इन्हीं सारी चीज़ों को नापने के बाद हम बताते हैं कि वेदर कैसा है। तो weather of a place changes day after day, week after week, ठीक है। तो वेदर जो है ना वो मतलब मौसम जो है वो काफ़ी ज़्यादा बदलता रहता है कि आज बड़ी गर्मी है, आज बड़ी नमी है, है ना। तो ये डेली फिनोमिना है, रोज़ बदलता रहता है। Weather is such a complex, इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स फिनोमिना है that it can vary over short period of time, मतलब हर दस मिनट में भी वेदर चेंज हो सकता है। It can happen sometime that it is sunny in the morning, मतलब सूरज निकल रहा है सुबह मस्त एकदम, फिर एकदम से बादल आ जाएंगे और फिर कहीं से भी पता नहीं लगेगा कि बारिश कहाँ से शुरू हो गई। तो बड़ा ही अनप्रेडिक्टेबल सा और बहुत ही कॉम्प्लेक्स जटिल सा ये फिनोमिना है। हैवी रेन भी एकदम से स्टार्ट हो जाती है, पाँच मिनट में एक खूब तेज़ बारिश पड़ी, बिल्कुल गायब फिर उसके बाद, है ना। तो इस तरीके के एक्सपीरियंस आप लोगों ने अपने करे होंगे, तो इसलिए वेदर को प्रेडिक्ट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो आपने देखा कि मैक्सिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था तीन अगस्त दो हज़ार छः से लेकर के शिलोंग मेघालय का सेवन पॉइंट टू में टेम्परेचर हमें मेजर करके दिखाया गया है। ग्राफ में प्लॉट कर दिया हम लोगों ने। देखिए तीन तारीख को डेट तीन है तो टेम्परेचर ट्वेंटी सिक्स डिग्री है, फिर फोर को ट्वेंटी थ्री डिग्री हो गया है, फिर उसके बाद फाइव को ट्वेंटी फाइव हो गया। तो इस तरीके से देखिए डेली के डेली कितना ज़्यादा टेम्परेचर चेंज होता रहता है। तो हमें क्लियर समझ में आ गया है कि मिनिमम और मैक्सिमम टेम्परेचर जो है ना वो डेली के डेली रिकॉर्ड किए जाते हैं और उसके बाद ही हम लोग कुछ पता लगा पाते हैं। तो देखिए स्पेशल थर्मोमीटर्स होते हैं इस पर्पज़ के लिए। तो मैक्सिमम और मिनिमम थर्मोमीटर, मतलब एक मैक्सिमम थर्मोमीटर होगा वो हमें बताएगा कि दिन का सबसे ज़्यादा टेम्परेचर कितना रहा, एक मिनिमम थर्मोमीटर होगा जो बताएगा दिन का सबसे कम टेम्परेचर कितना रहा, ठीक है। तो जो सबसे ज़्यादा टेम्परेचर होता है ना दिन में, वो ज़्यादातर दोपहर के टाइम होता है, ठीक है। तो maximum temperature of the day occurs generally in the afternoon, ठीक है। वाइल मिनिमम टेम्परेचर मॉर्निंग में होता है। सबसे ठंडा ठंडा मौसम सुबह होता है, सबसे ज़्यादा गर्मी दोपहर में होती है, ठीक हो गया।
अब हमें देखिए यहाँ पे बताया गया है कि सारे के सारे changes in the weather are caused by sun. भाई हमारी जो धरती एग्जिस्ट कर रही है ना वो सन की वजह से कर रही है, क्योंकि जितनी भी हमारी लाइफ फॉर्म है हमें एनर्जी सन से ही तो मिलती है। खाना कौन बनाता है? प्लांट्स बनाते हैं। किसकी मदद से? सन की मदद से। अगर प्लांट्स नहीं होंगे तो कोई नहीं होगा। अब आप सोच रहे होंगे हम जानवर खा लेंगे, जानवर तो प्लांट ही खाएँगे ना, डियर प्लांट को खाएगा तभी तो शेर डियर को खाएगा, या आप डियर को खाओगे? जब तक प्लांट ही नहीं होंगे, सन नहीं होगा तो प्लांट्स नहीं होंगे, क्योंकि फोटोसिंथेसिस के लिए प्लांट्स का होना बहुत ज़रूरी है। तो जो सन है ना वो ultimate source of life on earth है। सन इज, तो सन क्या है? Is a huge sphere of hot gas, but sun में तो बहुत सारी गैसेस हैं और उसमें बहुत ही ज़्यादा हाई टेम्परेचर रहता है। अर्थ से सन का डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा दूर है, इसलिए हम लोगों को सन की इतनी ज़्यादा हीट एंड लाइट महसूस नहीं होती, फिर भी बहुत ज़्यादा होती है। हमारी हर जो प्राइमरी सोर्स है, इंपॉर्टेंट सोर्स है सन ही। और वेदर, जब हम अर्थ सन से घूम घूम घूमते हुए अर्थ सन से दूर चली जाती है तो ठंड हो जाती है, जब पास आ जाती है तो गर्मी हो जाती है। ठीक है, यही सब इसमें था। तो what about the times of sunrise and sunset? You know that in winters it becomes dark early. सर्दियों के टाइम पर क्या होता है, हम देखते हैं कि जल्दी से, अ, वो हो जाती है, अ, रात हो जाती है और दिन काफ़ी ज़्यादा छोट-, अ, छोटे होते हैं। तो भाई देखिए ये ऐसा होता है ना, हम लोगों का जो अर्थ का रोटेशन हो रहा है ना, इसका आंसर रोटेशन एंड रिवॉल्यूशन है, क्योंकि अर्थ जो है ना वो सन के चारों ओर चक्कर भी लगा रही है और अर्थ जो है वो अपनी एक्सिस पे भी गोल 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 घूमती है। इस तरीके से जैसे कि आप अपने एक जगह पर गोल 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 घूम रहे हो, गोल गोल घूमते घूमते आप आगे भी बढ़ते जा रहे हैं। तो इसी तरीके से मतलब आप अपनी जगह पर भी गोल गोल घूम रहे हैं और गोल गोल घूमते घूमते आप आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो अर्थ ना इस तरीके से ही हमारे सन के चारों ओर चक्कर लगा रही होती है, इसकी वजह से दिन और रात होते हैं और सीजन्स चेंज होते हैं। अब आता है Climate. तो the average weather pattern taken over a long time से 25 years is called climate of a place. तो अब देखिए मेट्रोलॉजिस्ट जो है ना वेदर को, मेट्रोलॉजिस्ट हमने इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट चैप्टर के स्टार्टिंग में देखा था कि वो क्या करते हैं, डेली का वेदर नोट करते हैं। ये वेदर जब लगभग 25 साल तक, 25 से 30 साल तक हम लगातार नोट करते रहते हैं ना, तब हम बता पाते हैं कि अच्छा इस जगह पर ऐसा Climate होता है, मतलब इस महीने में सर्दी पड़ेगी, आगे महीनों में गर्मी पड़ेगी। ये हमें कैसे पता लगता है? जब हमने कई सालों तक वेदर की कंडीशंस को डेली के डेली नोटिस किया, उसके बाद हमने उनका एवरेज निकाला, फिर हमें पता लगा कि अच्छा Climate ऐसे चेंज होता है। The average weather pattern taken over a long time से 25 years is called the climate of the place. ठीक है, तो हमें उस जगह का Climate पता लग जाता है जब हम वेदर की कंडीशन को कई सालों तक नापते रहते हैं। If we find that the temperature at a place is high most of the time, अगर हमें लगता है कि कहीं पर बहुत ज़्यादा हाई रहता है, टेम्परेचर हाई होने का मतलब है बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, then we say that the climate of that place is hot. High temperature है, किसी जगह का बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर है तो उसका मतलब है कि वो जगह हॉट है। ठीक है, if there is also heavy rain on almost और most of the day in the same place, then we can say the climate of the that place is hot and wet. मतलब गर्मी भी बहुत पड़ रही है और बारिश भी बहुत पड़ रही है, तो Climate हॉट एंड वेट हो जाएगा। अगर Climate हम लोग का देखिए जैसे 7.23, अ, ये श्-, अ, श्रीनगर का दिया हुआ है, तिरुवनंतपुरम का। श्रीनगर में खूब पेड़ की ठंड पड़ती है, माइनस खूब ठंड, और यहाँ पे गर्मी पड़ती है केरला में। तो हमें पता लगता है दो अलग-अलग Climate कंडीशंस जो हैं वो। तो mean temperature for the, for a given month is found in two steps. ठीक है, मीन टेम्परेचर कि एक महीने में एवरेज टेम्परेचर कितना रहेगा, ये दो स्टेप में हम लोग पता करते हैं। First we find the average of the temperatures recorded during the month, मतलब पूरे के पूरे मंथ में कितना टेम्परेचर आया है उसका एवरेज निकाल लेते हैं। एवरेज निकालना आप लोगों ने सीख लिया होगा कि जितना भी, जितने भी सारे नंबर होते हैं उन सबको ऐड कर देते हैं और डिवाइड कर देते हैं गिन के कि कितने हैं। सपोज करिए कि इन सबको ये जो भी आया डेली मिनिमम टेम्परेचर, इन सबको हम लोग प्लस कर देंगे। फिर ये कितने हैं, 1 2, मतलब 12 महीने हैं ना, तो टोटल इन सबको ऐड करने के बाद 12 से डिवाइड कर देंगे तो हमारा एवरेज निकल आएगा जो भी होगा। ठीक हो गया, ऐसे ही करते हैं। तो पहला स्टेप है हम लोग एवरेज निकाल लेते हैं सारे के सारे टेम्परेचर्स का एक पर्टिकुलर महीने में। सेकंड, हम लोग एवरेज कैलकुलेट कर लेते हैं टेम्परेचर का ओवर मेनी ईयर्स। एक पर्टिकुलर महीने में क्या टेम्परेचर रहा और कई सालों तक उस महीने में क्या टेम्परेचर रहा होगा वो हम लोग निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से हम लोग निकालते हैं कि किसी भी जगह का हम लोग टेम्परेचर या Climate के हिसाब से वहाँ पे कैसे कैसे चेंजेस आ रहे हैं। तो हम लोग को इससे पता लगता है कि क्या, जम्मू कश्मीर में ठंड पड़ती है, केरला में गर्मी पड़ती है। मॉडरेटली हॉट मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती, मॉडरेटली हॉट ही रहता है, हमेशा गर्म ही रहता है Kerala throughout the year. अब हम देखते हैं कि जो राजस्थान है ना, हमारे देश के वेस्टर्न पार्ट में पड़ता है, उसका ज़्यादातर ना दिन का टेम्परेचर जो है ना हमेशा हाई ही रहता है। विंटर के टाइम में भी वहाँ में जो टेम्परेचर है which last only a few months, the temperature is quite low. This region receives very little rainfall. This is a typical desert. It is hot and dry. तो राजस्थान में काफ़ी ज़्यादा गर्मी पड़ती है और बारिश भी बहुत ज़्यादा कम होती है। गर्मी पड़ती है तो हॉट और बारिश बहुत ज़्यादा कम पड़ती है तो वो ड्राई है। ठीक है, तो हमारा राजस्थान का Climate hot and dry type का है। नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट जो है इंडिया का, उसमें काफ़ी ज़्यादा बारिश पड़ती है, इसलिए जो नॉर्थ वेस्ट है ना, सॉरी नॉर्थ ईस्ट है इंडिया का, तो वो काफ़ी वेट Climate है। वहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा नहीं है, ठंड बहुत ज़्यादा नहीं है, मगर वहाँ बारिश बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए वहाँ का जो Climate है वो वेट टाइप है। अब Climate and Adaptation, Climate मतलब हमारा जो मौसम किस तरीके का चल रहा है और हम उसमें किस तरीके से रह पा रहे हैं, उसको हम लोग Adaptation कहते हैं। Climate has a profound effect on all living organisms. Climate जो है उसका काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है सारे के सारे जितने भी जीव जंतु है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन पर। Animals are adapted to survive in the conditions in which they live. Animals को ना आदत पड़ जाती है उन जगह पर रहने की जिन जगह, जिन जगहों पर वो रह रहे होते हैं। एनिमल्स जो हैं बहुत ज़्यादा ठंडे एनवायरनमेंट में भी है, बहुत ज़्यादा क्लोज कोल्ड ठंडे गर्म एनवायरनमेंट में जो रह रहे होते हैं ना, तो उनके अलग अलग फीचर्स वो अपना अडॉप्ट कर लेते हैं। तो क्या उनके फीचर्स हैं, उनकी कैसी हैबिट्स हो जाती हैं, प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन से किस तरीके से वो सीख लेते हैं चीज़ों को, वो हम देखेंगे। चैप्टर नाइन में हम लोग वेदर का इफेक्ट Climate पर और मिट्टी पर देखेंगे, ठीक है। और एनिमल्स के बारे में भी हम स्टडी करेंगे कि एनिमल्स पे Climate Weather का क्या इफेक्ट पड़ता है। और you have read about adaptation of animals, animals किस तरीके से रहना सीख जाते हैं। सिक्स क्लास में हमने पढ़ा था कि एक पर्टिकुलर हैबिटाट में, हैबिटाट का मतलब होता है किस जगह पर एनिमल रह रहा होता है, उसको रहने की कैसे वहाँ पर आदत पड़ जाती है, ठीक है। As examples of adaptation of animals to climate conditions we discuss only animals living in polar and tropical rain forest. इस चैप्टर में हम लोग जो पोलर रीजन, पोलर रीजन मतलब खूब ठंडे इलाकों में जो एनिमल्स रहते हैं, और रेन फॉरेस्ट मतलब खूब बारिश वाले इलाकों में जो रहते हैं, उनके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो जो पोल्स होते हैं ना, पोल्स का मतलब है नॉर्थ पोल और साउथ पोल, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ठंड पड़ती है। कुछ कंट्रीज़ काफ़ी ज़्यादा जो फेमस हैं, जैसे कि कनाडा हो गया, ग्रीनलैंड हो गया, आइसलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड वगैरह, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ठंड पड़ती है, ये पोलर रीजन्स में आते हैं। और कंट्रीज़ जो कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, इंडिया भी एक एग्जाम्पल है, मलेशिया, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, ये सारे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के एग्जाम्पल हैं। अब हम लोग देखते हैं पोलर रीजन के क्या हाल चाल होते हैं। पोलर रीजन में काफ़ी ज़्यादा ठंड पड़ती है, ठीक है। तो polar polar region present and extreme climate, polar region extreme climate दिखाता है। एक्सट्रीम Climate का मतलब है खूब ही ज़्यादा ठंड होती है। These regions are covered with snow and is very cold for most part of the year. काफ़ी बर्फ़ से ढके रहते हैं और ज़्यादातर साल के ज़्यादातर समय पर क्या रहते हैं, ये ठंडे ही रहते हैं। For six months the sun does not set at the poles while for the other six month the sun does not rise. छः महीने तक ना सूरज छुपता नहीं है और छः महीने तक सूरज उगता नहीं है, ठीक है। तो छः महीने दिन होती हैं और छः महीने रातें होती हैं पोल्स पर। विंटर्स के टाइम, सर्दियों के टाइम पे temperature can be as low as minus thirty seven degree Celsius, मतलब सर्दियों के टाइम पर माइनस थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस तक भी टेम्परेचर चला जाता है। एनिमल्स जो कि वहाँ पे रहते हैं इन कंडीशंस में उनको रहने की आदत हो गई होती है और इसी को हम लोग Adaptation कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए पोलर बियर और पेंगुइन्स के बारे में हम पढ़ेंगे। Adaptation होता है कि वहाँ पर रहने की उन्हें आदत हो जाती है। Polar bears have white furs. Polar bear जो होते हैं ना, उनकी वाइट कलर की फर होती है ताकि वो अपने स्नो में आराम से रह सके और आराम से छुप सके। It protect them from their predators, मतलब जो उनको मार के खाने वाले होते हैं ना, उनसे पोलर्स बियर, पोलर बियर्स आराम से बच जाते हैं क्योंकि उनकी वाइट कलर की स्किन होती है। और उनको प्रे कैच करने में, अपना शिकार ढूंढने में भी आसानी होती है। और वो एक्सट्रीम कोल्ड से, बहुत ज़्यादा ठंड से भी बच जाते हैं क्योंकि उनकी जो फर की लेयर होती है ना, वो काफ़ी ज़्यादा मोटी होती है और वो आराम से ठंड से बच जाते हैं। They also have a layer of fat under their skin. Skin के अंदर ऊपर स्किन थी, उसके नीचे एक फैट की लेयर होती है। वो फैट की लेयर जो है ना, उनको क्या करती है, In fact they are so well insulated, इतनी ज़्यादा मतलब उनको ठंड से बचाने के लिए चीज़ होती है, अगर वो ज़्यादा चलते हैं ना तो वो ओवर हीट हो जाता है, मतलब उनको गर्मी लगने जाती है। इतने माइनस थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस में भी अगर पोलर बियर ज़्यादा चल लेगा ना तो उसको गर्मी लग जाएगी। सोचो इतने ज़्यादा वो वेल इंसुलेटेड होते हैं। वेल इंसुलेटेड का मतलब है कि उनको ठंड ना लगे, इसका इंतजाम इतना गजब का होता है। Physical condition on warm days necessitate cooling. तो फिजिकल कंडीशन जैसे कि वहाँ पे जब थोड़ा वही छः महीने दिन वाली कंडीशन आती है तो पोलर बियर्स जो है ना वो स्विमिंग भी आराम से कर लेते हैं ताकि खुद को ठंडा रख सके। तो पोलर बियर्स काफ़ी अच्छे स्विमर्स भी होते हैं। उनके पॉज कहते हैं होते हैं, उनके जो पंजे होते हैं ना पैर वाले, वो काफ़ी ज़्यादा ऐसे करके चौड़े चौड़े होते हैं एंड लार्ज, काफ़ी ज़्यादा वो लार्ज लार्ज पॉज होते हैं उनके। ये देखें पंजे ना काफ़ी लार्ज लार्ज होते हैं। आप यहाँ से एडेप्टेशन वाला टेबल है ना ये बना रखा है, इससे देख सकते हैं एडेप्टेशन ऑफ कि काफ़ी लार्ज फैट लेयर होती है इनकी स्किन की, आराम से आइस पे चल पाते हैं, पानी में तैर पाते हैं गर्मियों में, है ना। While swimming under water it can close its nostril and can remain under water for long duration. जब वो पानी में जाते हैं तो अपनी नोस्ट्रिल, अपनी नाक को बंद कर लेते हैं आराम से, और इनकी सेंस ऑफ स्मेल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और इसकी हेल्प से ही अपना खाना आराम से कैच कर लेते हैं। अब आता है पेंगुइन्स। ये जो है ना यहाँ पर ये पूरा जो मैंने आपको पढ़ा दिया है ये काफ़ी थिक लेयर होती है, अपना प्रे आराम से ढूंढ लेते हैं, और फर होती है वाइट कलर की तो अपने इसमें वो आई आइस में दिखते नहीं है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है तो अपना कैच कर लेते हैं प्रे। जो उनके पैर होते हैं काफ़ी ज़्यादा ऐसे करके होते हैं तो तैर भी पाते हैं, चल भी पाते हैं। अंदर काफ़ी जो दूसरा एनिमल जो कि पोलर पोल्स पे रहता है वो है पेंगुइन। ये वाइट कलर के होते हैं। It also white and merges well with the white background. तो वाइट बैकग्राउंड के साथ आराम से मर्ज हो जाते हैं, घुल मिल के रह लेते हैं। It also has a काफ़ी थिक सी स्किन होती है और काफ़ी सारा फैट होता है इन पर भी, जो कोल्ड से इनको बचा लेता है। ठीक है, पेंगुइन से होते हैं, वाइट कलर के होते हैं, छुप जाते हैं, ब्लैक कलर के होते हैं, काफ़ी सुंदर से होते हैं। ये ना साउथ पोल में रहते हैं, साउथ पोल जहाँ पे ह्यूमन हैबिटेशन बिल्कुल भी नहीं होती। अब आगे हम लोग देखते हैं लाइक पोलर बियर्स जो पेंगुइन्स है ना वो भी काफ़ी अच्छे स्विमर्स होते हैं। उनकी बॉडी स्ट्रीमलाइन होती है ऐसे करके। स्ट्रीमलाइन का मतलब है इस तरीके की, देखिए ये पॉज है, पैर है पेंगुइन के, आराम से तैर पाते हैं और इनकी बॉडी ऐसी स्ट्रीमलाइन होती है ना कि अच्छे से इनको तैरना आ जाता है। ये काफ़ी गुड स्विमर्स होते हैं। अदर एनिमल्स जो कि पोलर रीजन में रहते हैं वो फिश हो गए, मस्क ऑक्सन, रेनडियर्स, ये सारे के सारे रहते हैं। ये जो फिशेज होती हैं ना इस टाइप की होती हैं कि काफ़ी ज़्यादा ठंडे पानी में रहने की इनको आदत होती है। बर्ड्स जो हैं वो वार्म कंडीशन में सर्वाइव कर पाती हैं, इसलिए जब ठंडा मौसम आता है ना छः महीने वाला तो वो जो गर्म जगह है वहाँ पर आ जाती हैं। इंडिया में भी आती हैं काफ़ी सारी। एग्जाम्पल के लिए साइबेरियन क्रेन, साइबेरियन क्रेन जो है वो भरतपुर हरियाणा, राजस्थान, सुल्तानपुर हरियाणा, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा साइबेरियन क्रेन देखी जाती है। ये साइबेरिया से आती है।
अब ये इसमें ये बता रखा है कि माइग्रेटरी बर्ड्स जो है ना वो लगभग पंद्रह हज़ार किलोमीटर्स तक भी ट्रैवल कर लेती हैं अपने रहने के लिए, इसमें यही बताया गया है। अब आगे आता है tropical rain forest. Tropical rain forest में हम लोग को जानवरों वगैरह के बारे में बताते हैं। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट काफ़ी ज़्यादा गर्म होते हैं, ठीक है। ऐसे इलाके होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा हॉट इनका Climate रहता है, क्योंकि इनकी लोकेशन जो है ना वो इक्वेटर के पास होती है। इक्वेटर ऐसे करके बीचों बीच जाता है, इसके पास ही ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट रहते हैं। इसकी वजह से सीधी सनरेज पड़ती हैं इन पर, तो काफ़ी गर्म रहते हैं। और इनका जो कोल्डेस्ट मंथ है ना, जो सबसे ठंडा महीना है, वो भी पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक ही मुश्किल से ये पहुँच जाता है और फोर्टी डिग्री सेल्सियस गर्मियों में ये क्रॉस कर जाते हैं। और जो दिन और रात है वो हमेशा लगभग इक्वल ही रहते हैं, क्योंकि इक्वेटर पे होते हैं ना, इक्वेटर में दिन और रात हमेशा एक जैसे ही होते हैं पूरे बारह महीने। फीचर जो है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के हमारे इंडिया में कहाँ कहाँ मिलते हैं? वेस्टर्न घाट्स में और असम में। वेस्टर्न घाट्स यहाँ पे हैं, ये वेस्टर्न घाट्स है। असम जो है वो यहाँ पर है, इधर वाला जो नॉर्थ ईस्ट रीजन है उसके ऊपर वाले में असम है, ठीक है। और साउथ ईस्ट एशिया में, सेंट्रल अमेरिका में, सेंट्रल अफ्रीका में ये मिलते हैं। Because of continuous warmth and rain this region supports wide variety of plants and animals. क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बारिश पड़ती है तो इस वजह से यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टाइप के एनिमल्स मिलते हैं, जैसे मंकी हो गए, गोरिल्ला हो गए, एलिफेंट्स वगैरह, स्नेक, ये सब काफ़ी मिलते हैं। यहाँ पे हॉट ह्यूमिड Climate रहता है आराम से और इसमें रहना जानवरों ने सीख लिया है। क्लाइमेटिक कंडीशन जो कि रेन फॉरेस्ट की होती है काफ़ी सूटेबल होती हैं कि यहाँ पे काफ़ी सारे टाइप के एनिमल्स रह पाते हैं, क्योंकि उनको आराम से खाना मिल जाता है। बारिश पड़ती है तो खूब पेड़ उगते हैं, खूब खाना मिलता है, तो आराम से वो रह पाते हैं। बट काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिशन भी होता है इन शेल्टर के लिए, क्योंकि बारिश ज़्यादा पड़ती है। काफ़ी सारे एनिमल्स जो है ना उन्होंने पेड़ों पर रहना सीख लिया है। लाल रंग के जो रेड आइड फ्रॉग, लाल रंग की आंखों वाले मेंढक होते हैं, has developed a sticky pads on its feet to help it climb trees on which it lives. तो मतलब एक स्टिकी सा पैड होता है, स्टिकी चिप चिपक चिप चिपचिपी सी उनकी पैर पे कुछ होता है ताकि वो आराम से क्लाइंब कर पाएँ, पेड़ के ऊपर चढ़ पाएँ, ठीक है। To live them on trees. Have monkeys की काफ़ी ज़्यादा लंबी टेल होती है, ताकि लंबी लंबी सी पूंछें होती है मंकीज़ की, ताकि वो आराम से जो है लटक पाए। देखिए खूब लंबी सी टेल होती है ताकि आराम से बैठ जाए। और ये देखिए ग्रीन रेड कलर की इनकी आंखें होती हैं और ये आराम से ताकि छुप पाएँ, अपने प्रे से बच पाएँ। और इनके पैरों पे चिपचिपी सी चीज़ लगी होती है। अब खाने के लिए कंपटीशन भी काफ़ी ज़्यादा होता है एनिमल्स के बीच में, जैसे कि एक टॉकन बर्ड अभी हम देखेंगे, विच पोजेस काफ़ी लंबी सी इसकी बीक होती है, which helps to reach the fruits on branch which are otherwise too weak to support its weight. मतलब इसकी चोंच इतनी लंबी होती है ना कि ऐसे ऐसे प्लांट्स पे भी ये खाना खा लेती है। ये देखिए टोकन, ये ये देखिए जहाँ पर उसकी ब्रांच काफ़ी ज़्यादा वीक होती है तो अपनी लंबी सी चोंच बढ़ा करके ही फल वगैरह उसमें से निकाल लेती है वो।
ट्रॉपिकल एनिमल्स जो है ना काफ़ी ज़्यादा उनकी सेंसिटिव हियरिंग होती है, शार्प आई साइट होती है, काफ़ी बारीक स्किन होती है, स्किन कलर भी ऐसा होता है ताकि वो कैमोफ्लाज कर पाएँ। कैमोफ्लाज का मतलब है अपना रंग बदल लेना और छुप जाना। तो इनकी स्किन पतली होती है, गर्मी में रह रहे होते हैं क्योंकि, और शार्प हियरिंग, बहुत ही ज़्यादा दूर की चीज़ें आराम से सुन सकते हैं। आई साइट भी काफ़ी अच्छी होती है और ख़ुद को प्रोटेक्ट करने के लिए ये सब चीज़ें होती हैं ताकि खुद को प्रेडेटर से, जैसे कि बड़ी बड़ी कैट्स हो गई, टाइगर, लायन वगैरह से खुद को बचा सकें। जो लायन टेल मकाओ है, जिसको हम लोग बियर्ड एप भी बोलते हैं, ये रहा लायन टेल्ड मकाओ, यहाँ पर ये रहा लायन टेल, ये लायन टेल्ड मकाओ है। ये भी कहाँ पर रहता है? Rain forest of Western Ghat, India में रहता है। Its most outstanding feature is the silver white mane which surrounds it head from the cheeks down its chin. ये देखिए यहाँ पर, ये, ये देखिए, ये है ना, ये, ये इसकी मेन है, मतलब मुंह के आसपास जो वाइट वाइट से कलर का होता है ना, ये होता है इस वाले में, मंकी में। और ये ज़्यादातर फ्रूट्स वगैरह खाता है, क्लाइंबर होता है, पेड़ों पे चढ़ता रहता है, फ्रूट्स, लीव्स, स्टेम्स, ये सारी की सारी चीज़ें खाता है। दिस बियर्ड एप, ठीक है, also searches for insect under the bark of the tree. Tree के नीचे मतलब कीड़े मकोड़े भी ढूंढ करके ये खाता है। और ये ऐसे इलाकों में रहते हैं, इन्हें सफिशिएंट फूड मिल जाता है ट्री पर ही, और ये बहुत ही कम ट्री से नीचे आते हैं। Well known animal of Indian tropical rain forest is elephant. अब एलिफेंट भी होता है भाई हमारे देश में, वो भी रेन फॉरेस्ट की, रेन फॉरेस्ट का मतलब है बारिश खूब पड़ती है ना, खूब घने घने जंगल होते हैं, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो इसका ट्रंक जो होता है, ट्रंक होता है ना, ये, ये वाला पार्ट जो पीछे का, ठीक है, ट्रंक जो होता है इसका काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होता है। It uses its nose because of which it has a long, it's a strong sense of smell. इनकी, इनकी सेंस ऑफ मतलब काफ़ी अच्छे से सूंघ पाते हैं, सेंस ऑफ स्मेल भी अच्छी होती है। Trunk is also used for picking up food, ठीक है, जो ट्रंक है ये रहा, ये जो ट्रंक है इसकी सूंड, सूंड होती है ना, सूंड, सूंड को ट्रंक बोलते हैं। सूंड से अपने ये मतलब खाना वाना भी ढूंढ लेते हैं। और moreover it tusks are modified teeth, tusk ये जो है ना, ये, ये टस्क है, ये हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और होते हैं, है ना। तो और काफ़ी ज़्यादा, so the elephant is able to handle the competition for food rather well, मतलब आराम से जो है अपना खाना ये लोग ढूंढ लेते हैं। और काफ़ी बड़े बड़े एलिफेंट्स होते हैं, तो जो बड़े बड़े, अ, कान होते हैं ना एलिफेंट के, वो काफ़ी धीमी, बहुत ही धीमी आवाज़ भी सुन सकते हैं। They also help elephant to keep cool. अपने आपने अगर कभी आपने एलिफेंट देखा होगा, अपने कान हिलाते रहते हैं गर्मी में, ताकि हवा एक तरीके से लगाते रहते हैं खुद को, अगर बहुत ज़्यादा गर्मी और नमी की कंडीशन होती है। तो चैप्टर कंप्लीट हो गया है, बड़ी मेहनत लगी इस चैप्टर में, एक ही वीडियो में मैंने बनाने का सोचा था, इससे वीडियो भी बड़ी हो गई। तो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर करके, और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। Thank you.